Hello students and welcome back to Competition Community. मैं सौरभ आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC CHSL का यूट्यूब कोर्स, जिसमें आज maths में हम पढ़ने वाले हैं Problems on age यानी आयु संबंधी प्रश्न। देखिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है और इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि किसी भी शिफ्ट में आपका एक सवाल इसमें फिक्स्ड होता है और 25 में यानी कि आपका एक मार्क्स इस वीडियो को देखते साथ कंफर्म हो जाएगा आपके SSC CHSL exam में। ठीक है, जहां तक इस सवालों का पैटर्न है, मैं यहां पर शुरुआती तौर पे आपको सवाल करवाऊंगा जो आपके एग्जाम से रिलेटेड और जो एग्जाम में आ चुके हैं या आने की संभावना रखते हैं, इस तरीके के सवाल से मैं शुरुआत करूंगा और इसमें हाईएस्ट जो लेवल हो सकता है आपके एग्जाम जहां तक जा सकता है उस तरीके के पैटर्न में कराऊंगा। मतलब इस वीडियो को देखने के बाद आपके आयु संबंधी प्रश्न SSC CHSL के लेवल के सारे प्रश्न आपसे सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, दूसरी बात, अगर आप यहां पर इस YouTube channel में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट आपको बेहतरीन content प्रोवाइड कराया जा रहा है। तो इसका नोटिफिकेशन अगर आप सही टाइम पर चाहते हैं तो आप यहां पर सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर दबाएं। कई लोग मुझसे पूछ रहे हैं इसका जो पीडीएफ हम प्रोवाइड कर रहे हैं वो आप लोग को मिल नहीं रहा है। कमेंट सेक्शन में लगातार कमेंट आते रह रहे हैं, तो मैं एक बार फिर से रिपीट करना चाहता हूं, चाहे आप इस लेक्चर का पीडीएफ चाहते हैं या आने वाले संडे को जो हम इस हफ्ते जितने भी टॉपिक्स हम आपको पढ़ाएं उसका प्रैक्टिस शीट चाहते हैं, 25-25 सवाल हर एक सब्जेक्ट का यानी टोटल 100 सवाल, और उसका आंसर की हम अपलोड करते हैं वेडनेसडे को, इसका भी पीडीएफ आपको वहां मिलता है। साथ ही साथ आने वाले हफ्ते में जो शेड्यूल है उसका भी पीडीएफ आपको वही मिलता है। तो सारे पीडीएफ आपको मिलना लेना है तो आपको कहां जाना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, Competition Community के वेबसाइट में आपको रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के बाद आपको my course section में जाना है, वहां पे आप SSC CHSL course में जाएंगे, सारी चीज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराई जा रही है। बेस्ट content, क्वालिटी content के साथ आपका यहाँ प्रिपरेशन चल रहा है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करेंगे आज के इस वीडियो लेसन को, Problems on age. जैसे कि मैंने बताया इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक से यानी कि इस वीडियो से आपका जो टॉपिक है पूरा कंप्लीट होगा, छोटा सा टॉपिक है और एक मार्क्स कंफर्म आपके यहां से हो जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमेशा की तरह पहले थोड़ा थ्योरी देखेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि हमारे जो क्वेश्चन का लैंग्वेज होता है उसे हमें समझना कैसे। देखिए आयु संबंधी प्रश्न यानी Problems on age में तीन तरीके के एक एज होते हैं। एक आपका प्रेजेंट एज होता है, एक फ्यूचर एज होता है, एक आपका पास्ट एज होता है। तो कैसे पहचानना चाहिए? अक्सर जो सवाल है वो इंग्लिश में देखने में थोड़ा सा दिक्कत होता है, वहां पे समझ में नहीं आता है कि कौन से एज की बात कर रहा है। तो थोड़ा सा हम टेंस के बारे में पढ़ लेते हैं। इंग्लिश में भी आप इस चीज को पढ़ेंगे कि अगर हम वर्तमान आयु यानी प्रेजेंट एज के बारे में बात कर रहे हैं तो आपको इंग्लिश में क्या शब्द दिखेंगे, आपको दिखेंगे is, am, are, now, present. इस तरीके के शब्द का प्रयोग अगर हो रहा है इसका मतलब ये वर्तमान आयु यानी प्रेजेंट एज की बात कर रहा है। हिंदी में आपको यहाँ पे क्या दिखेगा तो है दिखेगा, ठीक, इतने इतने एज का है तो ये प्रेजेंट एज की बात हो रही है। यहां पर आपको हिंदी में था करके यूज होगा, यानी कि इतने पहले था, यानी पहले कुछ वर्ष पूर्व, इस तरीके का जब लैंग्वेज यूज किया गया इसका मतलब ये पास्ट एज के बारे में बात हो रहा है। और इंग्लिश वाले क्या देखेंगे, वॉज, वर, एगो, पास्ट, इस तरीके के शब्द, ठीक है, या फिर एगो फ्रॉम नाउ भी हो सकता है यहां पर, एगो फ्रॉम नाउ।
ठीक है, यानी आज से इतने वर्ष पूर्व, ऐसा भी आपको अगर बताया गया तो भी ये भूतकाल के आयु के बारे में बात कर रहे हैं। और भविष्य काल की आयु यानी कि फ्यूचर एज की अगर बात करें तो will be, shall be, would be, hence, from now, ये सारे शब्दों का अगर प्रयोग हो रहा है मतलब कहीं ना कहीं आपका जो एज है वो फ्यूचर एज के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है। ठीक है, तो इन छोटी-छोटी चीजों को आपको नोट डाउन करना है, समझना है कि ये फ्यूचर एज है कि प्रेजेंट एज है कि पास्ट एज है। सबसे पहले तो पहचानना बहुत जरूरी है कि कौन से एज के बारे में बात हो रहा है। एक बार जैसे हम पहचान लिए कि कौन से एज के बारे में बात हो रहा है, ठीक, उसके बाद फिर हम मैथमेटिकली इसको कैसे लाना है उसको समझते हैं। सपोज करते हैं कि दो दोस्त हैं ए बी, ए है बी है, ठीक। सपोज करिए कि ए है 28 साल का और बी है 30 साल का, ठीक है। और एक और व्यक्ति को ला लेते हैं सी को, जो कि सपोज करिए कि 34 साल का है, ठीक है, 34 इयर्स का है। अब आज से अगर मैं 5 साल पहले जाऊं, यहां से मैं चलिए 6 साल पहले चलते हैं, 6 ईयर्स एगो, जैसे ही मैं 6 साल पहले जाऊंगा तो ए का एज और बी का एज और सी के एज की अगर हम बात करते हैं तो ए का एज जो है वो 6 साल पहले हो जाएगा 22 साल का, बी का जो एज है वो 6 साल पहले कितना हो जाएगा, 30 में 6 माइनस करोगे तो यहाँ पे कहीं ना कहीं जो एज आएगा वो 24 का आएगा। सी के बारे में बात करते हैं तो इसमें 6 साल माइनस करोगे तो 28 वर्ष का सी बन जाएगा। आज से यदि मैं आगे चलता हूं, फ्यूचर में चलता हूं, फ्यूचर में अगर मैं चलूंगा तो फ्यूचर में सपोज करिए कि मैं आगे चल के प्लस का फ्रॉम नाउ की अगर मैं बात कर रहा हूं तो फ्रॉम नाउ यदि सपोज करिए कि हम यहां से 9 वर्ष आगे गए, 9 इयर्स हेंस, तो यहां पर ए बी और सी के एज का जो वैल्यूज है वो क्या हो जाएगा, ये भी 9 साल बड़ा होगा, मतलब कितने का, 37 इयर्स का, ठीक है, ये 39 इयर्स का हो जाएगा बी, और सी जो है यहां से 43 इयर्स का हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहली बात, कुछ चीजों का ध्यान हमें जो देना है हमेशा। आप एक चीज देखेंगे कि आप ए और बी के बीच में 2 का डिफरेंस यहां भी है, ए और बी का डिफरेंस एज 2 का डिफरेंस यहां भी है, ए और बी का डिफरेंस ऑफ एज यहां पर भी 2 है। बी सी का एज डिफरेंस यहां पर 4 साल है, बी सी का एज डिफरेंस यहां पे 4 साल है और बी सी का एज डिफरेंस यहां पे भी 4 साल है। तो पहला पॉइंट आप लोग लिखेंगे कि किसी भी टाइम फ्रेम में दो व्यक्तियों का एज डिफरेंस जो होता है वो कांस्टेंट होता है। किसी भी टाइम फ्रेम में दो व्यक्तियों का जो एज डिफरेंस है वो कांस्टेंट होता है। ये हम भरपूर मात्रा पे यूज करेंगे और आपके एग्जाम में लगभग इसी पैटर्न का, इसी सूत्र का यूज करके सारे सवाल सॉल्व हो जाते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट आपको क्या लिखना है कि कोई भी दो व्यक्ति का अगर एज डिफरेंस है वो चाहे प्रेजेंट में हो, चाहे पास्ट में हो, चाहे फ्यूचर में हो, वो डिफरेंस जो है वो सेम रहेगा, ठीक। दूसरी बात, अगर हम यहां से फ्यूचर में जाते हैं, भविष्य में जब हम जाते हैं तो एज क्या होता है, प्लस होता है। जैसे कि आप देखिए यहां पर भविष्य में जब हम जा रहे हैं 9 साल आगे तो ए का एज भी 9 साल बढ़ेगा, सी का एज भी 9 साल बढ़ेगा और ए बी सी तीनों का एज 9 साल बढ़ेगा। तो ऐसे केस में जब सम की बात हो रही है, सम की जब हम बात करें तो हमारा जो सम है, सम ऑफ एज यानी कि इनके आयु का योगफल, जब हम 9 वर्ष आगे बढ़ते हैं तो 3 अगर लोग हैं तो 9 गुणे 3 यानी कि 27 वर्ष आगे हो जाएगा। यानी कि जब सम की बात करें तो यहां पर तीनों का योगफल 27 बढ़ेगा। और ये 27 क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि 9 साल इसका भी बढ़ा, 9 साल इसका भी बढ़ा, 9 साल इसका भी। तो जितने लोग हैं मल्टीप्लाइड बाय जितने वर्ष हम आगे जा रहे हैं उस, उस हिसाब से आपका सम बढ़ता है। यहां पर भी आप देखेंगे कि जितने लोग हैं 6 साल यहां पर इसका भी 6 साल कम हुआ, ठीक है, इसका भी 6 साल कम हुआ और इसका भी 6 साल कम हुआ। तो जब सम की हम बात करेंगे तो तीनों के तीनों व्यक्तियों का जब सम है पीछे की ओर जब जाते हैं तो यहां पर कितना कम हुआ, तो माइनस छह इंटू तीन यानी कि 18 वर्ष यहां पे तीनों का सम कम हुआ। ठीक, ये तो कुछ दो बातें हो गई। अब इसके बाद हम देखते हैं कि इनके एवरेज में क्या हो रहा है। एवरेज आयु की अगर मैं बात करता हूं तो पहले, दूसरे और तीसरे केस में इनके औसत आयु की डिस्कशन करते हैं कि यहां क्या हो रहा है। अगर मैं यहां पर एवरेज निकालूं इन तीनों के एज का, तो ये 30 में 2 कम है, ये 30 में 4 ज्यादा है, मतलब 30 प्लस अगर ये भी 30 होता ये भी 30 होता तो एवरेज 30 आना था, प्लस का 2 डिवाइडेड बाय 3, यानी इतना इसका एवरेज एज आ रहा है। ठीक, यहां पर अगर देखते हैं तो ये 39 में 2 कम है, 39 में 4 ज्यादा है, मतलब यहां पर जो औसत आयु आएगा 39 2 बाय 3 आएगा। मतलब कि आप देख रहे हैं कि एवरेज जो एज है, एवरेज जो एज है वो आपका प्लस नाइन ईयर से बढ़ रहा है। आप खुद देख सकते हैं यहां पर जो आपका एवरेज एज था वो 30 सही 2/3 था, वहां पे उनतीस थर्टी नाइन दो, टू बाय थ्री था। आप देख रहे हैं कि एवरेज जो है वो यहाँ पे भी 9 साल बढ़ा, यहां से पीछे आओगे तो एवरेज जो है वो 6 इयर्स कम होगा। यानी जितने साल हम आगे जा रहे हैं या जितने साल हम पीछे जा रहे हैं, इस केस में दोनों ही केस में हमारा जो एवरेज एज है, एवरेज एज भी उतने ही साल से बढ़ेगा या घटेगा, इस चीज का भी आपको ध्यान देना है। ठीक है, चलिए ये तो कुछ बातें हो गई। अब ratio की हम बात करें तो ratio में आप देखेंगे, सपोज यहां पर मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं ए और बी का एज का। जैसे कि मैं मान लूं कि यहाँ पे ये 24 साल का ए है और 28 इयर्स का बी है, तो यहां पर ratio क्या हो गया, अगर मैं इसको 4 से काटूंगा तो सिक्स ratio सेवन हो गया। ठीक, और वहीं अगर मैं यहां से आगे चलता हूं या पीछे चलते हैं, ठीक, अगर मैं यहां से, अ, 6 साल पीछे जाऊं, 6 साल पीछे जाऊं तो ए और बी का जो आयु है, ए ratio बी का अगर मैं आयु की बात करूं तो ये 18 साल का होगा और ये 22 साल का होगा। यहां पर आपका जो ratio है वो कहीं ना कहीं क्या हो जाएगा, ratio आपका बन जाएगा नाइन इस टू इलेवन। तो सवाल आपको इसी तरीके से मिलेंगे कि आपको प्रेजेंट में ये ratio है और पास्ट में ये ratio है। तो सबसे पहली बात आपको ये देखना है कि इनका डिफरेंस सेम है कि नहीं है। डिफरेंस आपको देखना है कि यहां एक का डिफरेंस तो यहां दो का डिफरेंस पॉसिबल नहीं हो सकता, क्योंकि ये चीज जो है आपके ratio जो है, जैसे कि मैंने शुरुआती तौर में भी ratio में बताया, हर ratio में एक ही बात होनी चाहिए।
अगर यहां पर आप कह रहे हैं कि इन दोनों का एज डिफरेंस जो है वो दो के बराबर है और इन दोनों का एज डिफरेंस वो वन यूनिट के बराबर है, तो ये सरासर गलत है। सबसे पहला काम है कि आप अपने ratio को बैलेंस कराइए कि उनके बीच का डिफरेंस सेम रहे। तो हमेशा कभी भी दो अलग-अलग ratio मिलते हैं, उसमें हमें ऐसी कॉमन चीज देखनी चाहिए जो दोनों में चेंज नहीं हो रही है। तो इस तरह के क्वेश्चंस में क्या चेंज नहीं हो रहा है, तो इनके एज का डिफरेंस चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज हम ratio के शुरुआती दौर पे देखे थे कि अगर दो अलग-अलग रेशियोज को बैलेंस करना है तो उसमें चेंज नहीं हो रहा है, उस चीज पे हमें ध्यान देना चाहिए। तो यहां क्या चेंज नहीं हो रहा है, इसका डिफरेंस। तो कभी भी हमारा इस तरीके का सवाल आता है कि वर्तमान में आयु का अनुपात ये है, भूतकाल में ये था, भविष्यकाल में ये था, तो पहले आप देखिए कि उनका एज डिफरेंस जो है उसका ratio में सेम वैल्यू है कि नहीं। अगर नहीं है तो पहले सेम करना होगा। तो अगर यहाँ दो का डिफरेंस है, यहाँ पे भी दो का डिफरेंस बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको बारह और चौदह बनाना पड़ेगा। अब जैसे ये बैलेंस हो जाता है तो आप देखेंगे कि ये नौ, बारह से नौ हुआ और ये चौदह से ग्यारह हुआ, मतलब दोनों के दोनों तीन यूनिट कम हो रहे हैं। और एक्चुअली हम कितने पीछे गए थे, तो छह साल पीछे गए थे, मतलब एक यूनिट बराबर दो साल है। अब यहां से आप एग्जैक्ट वैल्यू निकाल सकते हैं, बारह का मतलब चौबीस और चौदह का मतलब अट्ठाईस, नौ का मतलब अट्ठारह और ग्यारह का मतलब बाईस। तो इसी तरह के पैटर्न के सवाल आपके एग्जाम में आते हैं। शुरुआती तौर पे मैं इसी का प्रैक्टिस कराऊंगा, फिर आगे कितने भी तमाम तरीके के सवाल बन सकते हैं आयु संबंधी, वो मैं इस वीडियो के अंदर कंप्लीट कराऊंगा। तो देखिए थ्योरी, थ्योरी पार्ट इतना ही है। अब हम आते हैं कुछ सवालों में, कुछ सवाल के जरिए हम समझते हैं इन चीजों को जो मैंने अभी आपको समझाया है। तो पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहां से हमें देखना है three years ago the age ratio of A and B was four is to five, twelve years hence the ratio will become nine is to ten, how old is B. देखिए तीन वर्ष पहले ए और बी के आयु का अनुपात चार अनुपात पांच था, बारह वर्ष के बाद इनके आयु का अनुपात जो है वो हो गया नौ अनुपात दस। तब ज्ञात करना है कि बी की आयु कितनी है। तो देखिए कभी भी आपको किसी भी दो टाइम फ्रेम में, चाहे ये दो टाइम फ्रेम वर्तमान और भूतकाल का हो, चाहे ये वर्तमान और भविष्यकाल का हो, या फिर भूतकाल और भविष्यकाल का हो, ठीक है, तो ये तीन में से कोई भी केस का आपको एज का ratio दे दिया जाए दो व्यक्तियों का, तो अभी मैं अप्रोच जो बताने जा रहा हूं वो वहां पे लगना ही है, हंड्रेड परसेंट लगना है, ठीक है। तो देखिए, और एग्जाम में आपको इसी तरीके का पैटर्न का सवाल ही देखने को मिलेगा, इसका संभावना नाइन्टी परसेंट है कि इसी पैटर्न का सवाल अगर एज आया तो यही सवाल आपको देखने को मिलेगा, इसी पैटर्न का। तो देखिए करना क्या है यहाँ पे, सबसे पहले आपको देखना है ए बी के ratio जो है वो क्या दिया हुआ है, फोर इस टू फाइव का दिया हुआ है, और एक और अलग टाइम फ्रेम में ए बी का जो ratio है वो दिया हुआ है नाइन इस टू टेन का, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या देखना है कि ये जो टाइम फ्रेम है ये कब दिया था, ये तीन ईयर्स पहले का, तो ये माइनस थ्री ईयर्स का टाइम फ्रेम है, और अगला वाला जो है ये बारह साल बाद का टाइम फ्रेम है, ठीक है। तो ये दोनों चीजें हैं।
मतलब कि अब हमको यहां पर सबसे पहले देखना है कि जब भी दो अलग-अलग ratio होते हैं तो क्या ये दो रेशियोज बैलेंस्ड है या एक ही बात कह रहे हैं कि नहीं कह रहे हैं, ये आपको देखना है। तो इसमें क्या देखना है हमें, इसका डिफरेंस, डिफरेंस अगर यूनिट्स में दोनों का सेम है मतलब दोनों ratio एक ही बात कह रहे हैं। तो यहां पर आप क्या करेंगे, चार और पांच का ratio का डिफरेंस हम पहले देखेंगे। चार अनुपात पांच में डिफरेंस जो है, इन दोनों का डिफरेंस है वन का, इन दोनों का डिफरेंस है वन का, इन दोनों का डिफरेंस भी क्या है, वन का है। अब यहां से हम देखेंगे कि ये भी पांच यूनिट बढ़ रहा है और ये भी पांच यूनिट बढ़ रहा है। जैसे ही आप इसका डिफरेंस को इक्वल कर देते हैं वन वन, तो एक वैल्यू जितना बढ़ रहा है उतना वैल्यू ही दूसरा भी बढ़ेगा, ये ऑटोमेटिकली बैलेंस हो जाते हैं। ठीक, जैसे ही आप इनके डिफरेंस को बैलेंस करते हैं। तो यहां तो डिफरेंस तो पहले से बैलेंस था, ये भी वन है ये भी वन है, तो हमें ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ी। आप देखेंगे कि आप तीन साल पहले से आप कहां जा रहे हैं, तीन साल पहले से आगे जा रहे हैं बारह साल आगे, मतलब टोटल जो डिफरेंस है यहां पे इन दोनों टाइम फ्रेम में जो टोटल डिफरेंस है वो पंद्रह वर्षों का है और हम यहां पर पांच वर्ष का, यहां पांच यूनिट का डिफरेंस निकाल रहे हैं। तो इस पांच यूनिट को इस पंद्रह के बराबर करना है। कहने का मतलब यह है कि एक यूनिट जो है वो तीन वर्ष के बराबर है। अब जो क्वेश्चन में पूछा था उसको फाइंड करेंगे। बी का आयु निकालना था वर्तमान में, प्रेजेंट में, तो तीन साल पहले बी का आयु जो था वो पांच यूनिट था, जिसमें अगर मैं तीन मल्टीप्लाई करूंगा, क्योंकि एक यूनिट बराबर तीन साल है, तो पांच यूनिट बराबर पंद्रह साल हो जाएगा। ये एज कब का है, तो तीन साल पहले का है, तो प्रेजेंट में आओगे तो इसमें प्लस का थ्री करना होगा, जो कि हो जाएगा अट्ठारह वर्ष। ये अट्ठारह वर्ष जो है बी का सही आयु है, यानी वर्तमान की आयु हमें निकालनी है। ठीक, how old is बोला, इज बोलने का मतलब और यहां पर है बोलने का मतलब वर्तमान आयु की बात हो रही है, प्रेजेंट एज हमें निकालना है। ठीक है, तो ये कुछ क्लू वर्ड्स है जिससे हमें पता चलता है कि कौन सा एज हमें निकालना है, क्योंकि यहाँ इज लिखा है इंग्लिश में और है लिखा है हिंदी में, तो हमें यहाँ पर प्रेजेंट एज यानी कि वर्तमान आयु निकालना था। तो हमने पहले पंद्रह क्या निकाला, ये आपके तीन साल पहले का आयु है, इसमें प्लस थ्री करना जरूरी है क्योंकि हम वर्तमान आयु की बात कर रहे हैं। कुछ लोग ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं कि बारह वर्ष बाद उसका जो एज होगा वो तीस साल का होगा, लेकिन ये तो बारह वर्ष के बाद है ना, तो वर्तमान में तो इससे बारह वर्ष छोटा होगा, यानी इस केस से भी आपका अट्ठारह आंसर आएगा। क्लियर? चलिए अब इस पैटर्न की कुछ प्रैक्टिस हम करते हैं, इसी प्रकार के दो तीन सवाल मैं आपको यहाँ पे करवाऊंगा। ठीक है, जैसे यहां दिया हुआ है the ratio of Nikhil and Akhil five years ago, तो निखिल और अखिल दो व्यक्ति हैं, इन दोनों के एज का आयु, आयु का जो अनुपात है ये थ्री इज टू फोर का दिया हुआ है, ये कब का है, तो माइनस ऑफ फाइव ईयर्स यानी पांच साल पहले का दिया हुआ है। Eleven years from now the ages of Nikhil and Akhil, Nikhil और अखिल का जो एज ratio है वो ग्यारह साल फ्रॉम नाउ बोल रहा है। जब भी फ्रॉम नाउ बोला यानी कि आगे हम फ्यूचर की बात कर रहे हैं, इनका जो ratio हो जाता है वो थर्टीन इज टू सिक्सटीन का हो जाता है। ठीक है, अब हमें बोल रहा है what is the sum of their present age, यानी वर्तमान में इन दोनों का योगफल। देखिए हिंदी में भी पढ़ लेते हैं, पांच वर्ष पूर्व निखिल अखिल का आयु का अनुपात चार अनुपात पांच था। अच्छा, यहाँ एक जगह चार अनुपात पांच है, एक जगह तीन अनुपात, इसको कर लेते हैं करेक्ट, ये होगा आपका ये आपका तीन अनुपात चार है और ये आपका तेरह अनुपात सोलह है, ठीक है। इस हिसाब से हम इसको सॉल्व करेंगे। चलिए अब यहां से दिया हुआ है, अगर ये दोनों केसेस है, ये पांच वर्ष पूर्व का और अगला वाला ग्यारह वर्ष आगे का, तो ये दोनों अगर आपको दिया हुआ है, हमसे ये निकालना, निकालने को कहा जा रहा है sum of their present ages, तो वर्तमान में दोनों के आयु का कुल योगफल क्या है ये हमें निकालने को कहा गया। तो पहला स्टेप हमेशा क्या है कि पहला स्टेप हम ये देखें कि दोनों का डिफरेंस सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा। जैसे कि मैं अगर इन दोनों के डिफरेंस की बात करूं तो यहाँ डिफरेंस वन है, इन दोनों के डिफरेंस की बात करूं तो यहाँ पे डिफरेंस तो थ्री आ गया। तो ये तो संभव नहीं है क्योंकि कोई भी दो व्यक्ति है, वो चाहे प्रेजेंट की बात करें चाहे पास्ट की बात करें, उन दोनों के बीच का जो एज डिफरेंस है वो सेम होता है, लेकिन यहां पर फिर अलग आया, ये गलत है। तो मुझे पहले इसे तीन बनाना होगा, यानी मुझे तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ये दोनों वैल्यूज को। तो अभी ये वैल्यूज गलत है, इसको बैलेंस करके मैं लिख लेता हूं नाइन ratio ट्वेल्व। अब ये सही वाला ratio है, इसमें आप देखेंगे कि ये भी चार यूनिट बढ़ रहा है, ये भी चार यूनिट बढ़ रहा है। अगर दोनों चार यूनिट बढ़ रहे हैं तो एक्चुअली डेट जो है ईयर्स में देखा जाए तो आप पांच वर्ष पहले से ग्यारह वर्ष आगे जा रहे हो, यानी टोटल आप सोलह वर्ष आगे बढ़ रहे हो। तो अगर चार यूनिट बराबर सोलह साल है तो एक यूनिट बराबर चार साल होगा, एक यूनिट बराबर चार साल मैं यहां पे लिख लेता हूं। अब देखिए यहां से हमें निकालना क्या है, प्रेजेंट में दोनों का एज का सम निकालना है। तो आप चाहे पास्ट से निकालिए या प्रेजेंट से निकालिए, बात एक ही है। तो अगर मैं पास्ट वाले यानी पांच साल पहले की बात करूं तो नौ यानी निखिल का जो एज है वो हो जाएगा थर्टी सिक्स का, और अखिल का जो एज है हो जाएगा फोर्टी एट का, क्योंकि दोनों एक यूनिट बराबर चार साल है। तो ये थर्टी सिक्स और फोर्टी एट कब का एज है, तो पांच साल पहले का एज है। तो अगर आप पांच साल आगे बढ़ेंगे तो इसका भी एज, दोनों का एज पांच पांच साल बढ़ेगा, मतलब निखिल का जो एज है वो हो जाएगा फोर्टी वन, ये वर्तमान आयु, और फोर्टी एट का अगर अखिल था तो अखिल का जो एज हो जाएगा, इसमें पांच साल जोड़ोगे तो फिफ्टी थ्री का बन जाएगा। तो दोनों को जोड़ेंगे तो कहीं ना कहीं चार और यहाँ नाइन, नाइन्टी फोर जो है इन दोनों का योगफल है सम का, सम ऑफ एजेस का। क्लियर है? I hope ये सवाल भी आपको समझ में आ गया होगा। ठीक, तो हमारा पहला स्टेप जो है वो हमेशा यही है कि हम यहाँ पर डिफरेंस को इक्वल करें। जैसे डिफरेंस को इक्वल करेंगे तो दोनों बराबर बराबर हिस्से से बढ़ेंगे, ये भी चार यूनिट और ये भी चार यूनिट। और जैसे ये चार यूनिट बढ़ा तो आप देखिए कि ईयर में हम कितना आगे गए, तो सोलह साल, मतलब एक यूनिट बराबर चार साल है। आप चाहे आप पिछले वाला वैल्यू से, पास्ट ईयर से आप कैलकुलेट कर सकते हैं प्रेजेंट वैल्यू, या आप फ्यूचर वाले एज से भी प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, that is up to you. आप किसी भी वैल्यू से कैलकुलेट करिए, आंसर आपका सेम आएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते। अगला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, ratio of present ages of Sameer and Sameem. तो समीर है और समीम है, ठीक है, इन दोनों का eight is to seven ratio है, ये प्रेजेंट है यानी प्लस जीरो ईयर्स। प्रेजेंट के लिए हम यहाँ पर प्लस जीरो ईयर्स लिख लेते हैं, और it will become seventeen is to fifteen, five years अच्छा, it will become seventeen is to fifteen after two years, यानी दो साल के बाद। अगर मैं दो साल आगे बढ़ जाता हूं, जैसे ही मैं दो साल आगे बढ़ूंगा तो समीर और शमीम का जो एज है इसका ratio बन जाएगा सत्रह अनुपात पंद्रह, ठीक है। तो पहला स्टेप हमेशा क्या है कि हम इसके डिफरेंस को बराबर करें। यहां पर डिफरेंस टू का है तो यहां पर भला डिफरेंस एक का कैसे हो सकता है, मतलब ये ratio गलत है। इसमें मुझे टू मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और सही ratio जो है इसमें दोनों में टू मल्टीप्लाई करने से आएगा, मतलब कि सही ratio है सिक्सटीन इज टू फोर्टीन का। अब यहां पर जो डिफरेंस है इसमें भी दो का, इसमें भी डिफरेंस दो का है, ठीक है। तो यहां से आप देखेंगे कि ये भी एक यूनिट बढ़ रहा है और ये भी एक यूनिट बढ़ रहा है, और एक्चुअली हम बढ़ रहे हैं वर्तमान से दो साल आगे, यानी कि यहां पर एक जो है वो दो यूनिट के बराबर होगा, ठीक है, दो साल के बराबर होगा। अब सवाल ये बनता है, Raj is five years younger to Shamim, then what is the present age of Raj, हमें निकालना है। तो देखिए सबसे पहली बात, शमीम से दो साल या पांच साल छोटा है राज, तो हमें क्या करना है, पहले शमीम का एज निकालना होगा। शमीम का एज कैसे निकलेगा आपको देखना होगा। यहाँ पर जो एज है, सबसे पहली बात शमीम का जो प्रेजेंट एज था वो था चौदह और एक बराबर दो है, मतलब इसमें दो मल्टीप्लाई करोगे तो शमीम का वर्तमान एज जो है वो बन जाएगा अट्ठाईस साल का। और दूसरी बात हमें क्या दी गई, राज शमीम से पांच वर्ष छोटा है, तो राज का जो एज होगा इसमें आपको माइनस फाइव करना होगा, जो कि है तेईस वर्ष का। तो तेईस वर्ष का जो है आपका राज हो जाएगा। ए जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर है? तो वर्तमान में जो आयु थी आठ अनुपात सात, उसको हमने दुगना किया क्योंकि सत्रह अनुपात पंद्रह में दो का डिफरेंस है, आठ अनुपात सात में एक का डिफरेंस नहीं हो सकता। तो उस डिफरेंस को दो बनाने के लिए आठ में भी दो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सात में भी दो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इस प्रकार दोनों के दोनों आपके डिफरेंस सेम हो जाएंगे। उसके बाद आप देखेंगे कि दोनों वन वन यूनिट बढ़ रहा है, तो एक्चुअली दो साल बढ़ रहा था। यहां से जो भी पूछा हुआ है वैल्यू, एक यूनिट बराबर दो साल है, वहां से जो वैल्यू पूछा गया है उसको आप दो से मल्टीप्लाई करके फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए एक और सवाल है इस पैटर्न में। अब आप यहां से इसको सॉल्व कर सकते हैं, कमेंट करिए यहां पर सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में, मैं अभी आपको यहां सॉल्व करके बताऊंगा उत्तर क्या है। Ratio of present ages of A and B, A और बी दो व्यक्ति है, इनका जो प्रेजेंट एज है, प्रेजेंट एज का ratio दिया हुआ है ग्यारह अनुपात सोलह, ठीक, ये ratio दिया हुआ है। फिर कह रहा है ये प्रेजेंट ईयर है, मतलब जीरो ईयर्स पे है, प्लस जीरो ईयर्स पे, ठीक। सिक्स इयर्स अगो, तो ए और बी का जो ratio है वो सिक्स इयर्स एगो की बात कर रहा है, यानी माइनस छह ईयर्स पे बात कर रहा है। छह साल पहले हम जाएंगे तो इनका ratio जो था वो था आठ ratio तेरह, आठ अनुपात तेरह का। अब हमें ये बोला जा रहा है कि आप बताइए what will be the ratio of ages of A and B after six years. तो हमें छह साल के बाद क्या ratio होगा ये निकालना है। तो देखिए सबसे पहला काम डिफरेंस चेक करो। डिफरेंस यहां पे भी पांच का है, डिफरेंस यहां पे भी पांच का है, मतलब हमारा काम जो है डिफरेंस वाला वो तो पहले से ही क्वेश्चन में किया हुआ था, तो डिफरेंस चेक हो गया। अब हम क्या करेंगे कि वैल्यूज कितने बढ़ रहे हैं देखेंगे। ये भी तीन बढ़ रहा है, कम हो रहा है, सॉरी ये भी तीन कम हो रहा है, और एक्चुअली हम छह साल पीछे जा रहे थे यानी माइनस छह ईयर्स पे। तो तीन बराबर अगर छह है तो एक बराबर दो साल होगा, एक बराबर दो साल है तो अब निकालना क्या था हमें, what will be the ratio of ages of A and B six years from now. तो छह वर्षों के बाद ए और बी के आयु का अनुपात क्या होगा ये हमें निकालना है। तो देखिए जितने साल है, जितने वर्ष है, उसका आधा यूनिट है। तो अगर मैं यहां पर छह वर्ष की बात करूं तो यूनिट भी तो आधा होगा यानी तीन होगा। मतलब अगर वर्तमान में इतना यूनिट है तो छह वर्ष के बाद ए का जो यूनिट ऑफ ईयर्स है वो तीन से बढ़ जाएगा यानी चौदह। बी का जो एज है जो सोलह था वो भी तीन से बढ़ जाएगा उन्नीस, तो चौदह अनुपात उन्नीस जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? पूरा का पूरा सॉल्व करने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप देखिए हमसे पूछा जा रहा था कि ए और बी का आयु का अनुपात क्या होगा छह वर्षों के बाद, तो हमें यह पता चल गया कि जितने वर्ष है उससे आधा जो है यूनिट है, एक यूनिट बराबर दो साल। तो अगर वर्तमान में हमारे पास यूनिट में ratio है जो कि है ग्यारह और सोलह, अगर हम छह वर्ष आगे जा रहे हैं तो इसे भी हमें तीन यूनिट बढ़ाना होगा, इसे भी तीन यूनिट यानी ये चौदह बन जाएगा, उन्नीस बन जाएगा। फोर्टीन इस टू नाइनटीन जो है सही सवाल का उत्तर हो जाएगा। चलिए आई होप ये आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहां दिया हुआ है three years ago the ratio of A and B was five is to six. Three years hence the ratio will be of A and B will be seven is to eight. If the at present C is six years younger to B, then what will be the ratio of present age of A to that of C? देखिए तीन साल पहले ए और बी के आयु का अनुपात पांच अनुपात छह दिया था और तीन वर्ष के बाद जो है ए बी के आयु का अनुपात सात अनुपात आठ है। आपको बोला जा रहा है कि बी जो है वो छह वर्ष छोटा है। चलिए वर्तमान में सी जो है वो बी से छह वर्ष छोटा है, ठीक है, सी जो है six years younger to B है। तो वर्तमान में ए और सी के वर्तमान आयु का अनुपात ये क्या है हमें निकालना है। तो आसान सही सवाल है, यहां पर ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके के सवाल लेने का पर्पस ये है कि ये एग्जाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो ये आपसे बनना ही चाहिए हंड्रेड परसेंट, ठीक है। चलिए अब यहां से अगर मैं ए और बी के ratio की बात करूं तो सबसे पहले एक ratio दिया हुआ है फाइव इस टू सिक्स का, ये कब का है तो तीन साल पहले का ratio है, और आज से तीन वर्ष के बाद का जो ratio है ये भी हमें दिया हुआ है ए बी का, ए इस टू बी का ratio, और ये कितना है तो ये है सेवन इस टू एट का ratio, ठीक है, ये हमें दिया हुआ था। अब हमसे यह पूछ रहा है, हमसे बोला गया कि सी जो है वो बी से छह वर्ष छोटा है, तो वर्तमान में यानी कहीं ना कहीं हमें प्रेजेंट ईयर्स तो प्रेजेंट तो निकालना ही होगा। तो पहला काम है कि आप डिफरेंस देखिए, यहां भी डिफरेंस वन का, यहां भी डिफरेंस वन का, यानी डिफरेंस वाला काम तो क्लियर हो गया। इसके बाद क्या है कि पांच जो है ये बढ़ रहा है दो यूनिट से, छह जो है ये भी बढ़ रहा है दो यूनिट से, और एक्चुअली हम कितने साल बढ़ रहे हैं, तीन साल पहले से तीन साल आगे जा रहे हैं, मतलब हम कितने साल आगे गए तो छह साल आगे गए। तो अगर दो बराबर छह यूनिट है तो एक बराबर कितना हो जाएगा, एक बराबर आपका हो जाएगा तीन साल, एक बराबर हो जाएगा तीन साल, क्योंकि अगर छह एक दो बराबर छह यूनिट है तो एक बराबर तीन साल होना चाहिए। अब जब हमें सी का एज निकालना है तो सी जो है वो कितना है छोटा, सी है छोटा बी से छह साल छोटा, तो हमें सबसे पहले तो ए का एज भी चाहिए वर्तमान आयु और बी का भी एज चाहिए वर्तमान में। तो अगर ये पांच था तो एक्चुअली ए जो है वो पंद्रह साल का होगा, अगर ये छह है तो बी जो था वो आपके अट्ठारह वर्ष का होगा, ठीक है। तो ए और सी का अगर अनुपात हमें चाहिए तो ए तो हो गया पंद्रह वर्ष का वर्तमान, सॉरी वर्तमान आयु है ये, थोड़ा सा ध्यान रखना है कि ये वर्तमान आयु है। तो वर्तमान आयु अगर ये है, वर्तमान आयु नहीं, ये तीन वर्ष पहले का आयु है। अगर ये तीन वर्ष पहले का आयु है तो वर्तमान आयु इससे तीन वर्ष ज्यादा होगा, यानी अट्ठारह वर्ष का जो है आपका ए बनेगा। बी की अगर वर्तमान आयु की बात करें तो ये तीन वर्ष पहले की आयु है, छह यूनिट यानी तीन वर्ष पहले की, तो वर्तमान में अगर आप आओगे तो तीन वर्ष बड़ा होगा यानी इक्कीस का माइनस छह करोगे, क्योंकि सी जो है वो वर्तमान में बी से छह से छोटा है, छह साल से छोटा है, मतलब पंद्रह, तो ये पंद्रह हो जाएगा यहाँ पे। अब ratio की अगर बात करना है तो इन दोनों को काट सकते हैं और आपका उत्तर यहाँ पे आ जाएगा सिक्स इस टू फाइव। आपको उत्तर आ चुका होगा कई लोगों का, सी जो है सवाल का उत्तर होगा। क्लियर है? तो एक बार फिर से मैं यहाँ रिपीट कर लेता हूं कि मैंने यहाँ किया क्या है। सबसे पहली बात तो आपको ये देखनी थी कि यहाँ ए बी का ratio और बी ए बी का ratio तीन साल पहले का और तीन साल आगे का, इसमें डिफरेंस सेम है तो वो इक्वल किया हुआ है। अब दोनों के दोनों दो दो यूनिट बढ़ रहे हैं और यहाँ पर साल छह साल बढ़ रहा है, मतलब दो यूनिट बराबर छह साल है तो एक यूनिट बराबर तीन साल होगा। इससे मैंने देखा कि ए का जो एज है वो पांच था तो पांच बराबर पंद्रह, बी का एज छह था तो छह बराबर अट्ठारह साल होगा। लेकिन ये दोनों जो एज है ये पहले का एज है, मतलब तीन वर्ष पहले का। तो अगर हम वर्तमान यानी प्रेजेंट की बात करें तो पंद्रह को तीन से बढ़ाओगे तो वर्तमान में ए अट्ठारह वर्ष का होगा, और क्योंकि दिया हुआ है सी बी से छह वर्ष छोटा है तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस अट्ठारह में पहले तो तीन जोड़ना होगा जो कि हो जाएगा इक्कीस, ये हो गया वर्तमान आयु बी का, इसमें छह वर्ष माइनस करोगे तो सी का वर्तमान आयु पंद्रह है। अब सवाल यही था कि ए और सी के वर्तमान आयु का अनुपात निकालना है तो अट्ठारह और पंद्रह का अनुपात सिक्स इस टू फाइव होगा। क्लियर? चलिए अब यहां से कुछ और सवाल देखते हैं अलग अलग। जैसे दिया हुआ है पहले सवाल, age of a person a years ago was one fourth that of the age that would be a years from now. Age of the same person b years from now would be five times the age of the person b years ago. What is the value of A is to B? ठीक है, तो बहुत आसान सा ही सवाल है। चलिए इसको हिंदी में भी पहले एक बार पढ़ लेते हैं, उसके बाद फिर इसको सॉल्व करेंगे। पहले दिया हुआ है किसी व्यक्ति की ए साल पहले की जो उम्र है उस उम्र का एक बटे चार था जो एक साल बाद होगी। अब से बी वर्ष के बाद जो उम्र है उसी व्यक्ति का बी साल पहले की उम्र का पांच गुना होगा। ठीक है, तो ए और बी का अनुपात क्या है निकालना। देखिए कभी भी हम जब अगर व्यक्ति की प्रेजेंट एज यानी वर्तमान आयु ठीक है, यदि x है तो प्लस ए ईयर्स पे इसका जो एज होगा वो x प्लस ए होगा, प्लस बी ईयर्स पे इसका जो एज होगा वो x प्लस बी होगा। ये हम देख चुके हैं शुरुआती तौर पे। अगर हम पीछे जाते हैं माइनस ए ईयर्स पे इसका जो एज होगा वो x माइनस ए होगा और माइनस बी ईयर्स पे इसका जो एज होगा वो हो जाएगा x माइनस बी। तो अब सवाल में दिया क्या है उसको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले दिया है कि जो x माइनस ए वाला एज है, मतलब कि ये वाला जो एज है वो इसका एक चौथाई है, मतलब x माइनस ए जो है वो एक चौथाई है किसका, x प्लस ए का, यही दिया हुआ है। देखिए यहां पर मैं अब कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाऊंगा। मैंने कई बार आपको कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो समझाया है। x प्लस ए बटे x माइनस ए जो होता है इसका वैल्यू चार बटा एक होता है, ठीक। जब भी इस तरीके का एक्सप्रेशन दिखा तो यहां पर कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाने पर x आता है और यहां पे कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाने पे नीचे a आता है, ठीक है। तो चार प्लस एक करोगे तो पांच आएगा, चार माइनस एक करोगे तो यहाँ पे तीन आएगा। मतलब कि हम ये लिख सकते हैं x बटा ए जो है वो तीन बटा पांच बटा तीन है। तो ये पहला स्टेप हो गया। दूसरे वाले केस में हमें जो रिलेशन दिया था वो ये दिया हुआ है कि ये वाला जो वैल्यू है x प्लस बी वाला जो वैल्यू है ये पांच गुना है किसका, इस वाले वैल्यू का, यानी x माइनस बी वाले वैल्यू। इसको रीअरेंज करके मैं क्या लिख सकता हूं कि x plus b divided by x minus b बराबर है पांच डिवाइडेड बाय एक का, ठीक, क्योंकि पांच है तो पांच डिवाइडेड बाय एक भी लिख सकते। इसमें भी कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाएंगे तो यहां पर ऊपर x आएगा और नीचे यहां पर b आएगा कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाने पे, और ऊपर पांच प्लस एक यानी छह आएगा और नीचे पांच माइनस एक यानी चार आएगा, जिसको मैं काट करके ऐसा भी लिख सकता हूं तीन बटा दो, थ्री बाई टू, ठीक है। तो दो चीजें मिल गई यहाँ पे। अब देखिए यहां से क्या करना है, हमें ए बाय बी का ratio निकालना था, तो मैं क्या करूंगा इन दोनों को डिवाइड कर दूंगा। जैसे ही मैं डिवाइड करूंगा तो क्या मिलेगा, हमारा जो रिजल्ट है वो डायरेक्ट आ जाएगा, क्योंकि मैं क्या कर रहा हूं x by b divided by कर रहा हूं मैं एक्स बाय ए। दूसरे तरफ एक्स बाय बी डिवाइड था तो यहाँ थ्री बाय टू डिवाइड होगा और डिवाइड मैं कर रहा हूं यहाँ पे फाइव बाय थ्री को, ठीक है। डिवीजन का मतलब आप लोग अच्छे से जानते हैं कि डिवीजन कहीं भी दिखा तो उसको मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करके आगे वाले वैल्यू को रिवर्स कर सकते हैं। मतलब यहां पर अगर मैं इसे मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर दूं तो ये ए बाय एक्स हो जाएगा और इस वाले वैल्यू को मैं मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर दूं तो ये थ्री बाय फाइव हो जाएगा। तो एक्स एक्स कट गया। अब कहीं ना कहीं ए बाय बी का ratio आ चुका है जो कि है नाइन डिवाइडेड बाय टेन, नौ अनुपात दस जो है वही सही उत्तर है। तो सी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। हमें ए अनुपात बी निकालना था ना कि बी अनुपात ए, तो ए अनुपात बी का वैल्यू है नाइन इस टू टेन का, ठीक है। तो देखिए सवाल आपको देखने में लग रहा होगा कैलकुलेटिव है, लेकिन अगर आप इस तरीके से सॉल्व करेंगे, कई चीजें मैंने यहाँ आपको एक्सप्लेनेशन के तौर पे लिखा है, एग्जामिनेशन में आपको क्या करना है ये सारी चीजें तो मैंने समझाने के लिए लिखा है। डायरेक्टली आप x plus a divided by x minus a बराबर चार बटा एक लिखकर कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाएंगे, ये रिजल्ट आएगा।
X plus B divided by X minus B जो है फाइव बाय वन लिखोगे, उसमें कॉम्पोनेंट डिविडेंड लगाओगे तो ये आएगा। अब दोनों में से आप x को इक्वेट कर दीजिए, ए इज टू बी आ गया, ठीक है। बस इतना ही हमें पेन चलाना है एग्जाम में और फटाफट आपका सवाल जो है सॉल्व हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। दिया हुआ है average age of husband wife and daughter five years ago was 22 years and that of his wife and daughter 8 years ago was 16 years, what is the husband's present age. ठीक है, तो यहाँ पे दिया हुआ है पति, उसकी पत्नी और बेटी का जो औसत था 5 साल पहले जो था वो 22 वर्ष का था, और उसके पत्नी और बेटी की 8 साल पहले जो औसत है वो है 16 वर्ष की। तो पति का वर्तमान उम्र क्या है हमें निकालना है। तो देखिए सबसे पहली बात, वर्तमान यानी कि प्रेजेंट से दो इंफॉर्मेशन पहले का दिया हुआ है। एक इंफॉर्मेशन है माइनस फाइव ईयर्स पे, यहां पे आपको एवरेज दिया है किसका किसका, हस्बैंड का, डॉटर का और वाइफ का जो एवरेज है, यहां पर जो एवरेज है वो है 22 का। दूसरी बात माइनस ऑफ एट ईयर्स पे आपको दिया हुआ है एवरेज किसका किसका, वाइफ का और डॉटर का जो एवरेज, ये एवरेज आपको दिया हुआ है 16 का, ठीक है। तो सबसे पहली बात आपको कुछ चीजें जो मैंने शुरुआती तौर पे बताई थी कि जब हम सम को यानी कि इसके योगफल को आगे पीछे करते हैं, अगर आप पीछे जा रहे हैं तो 5 वर्ष मल्टीप्लाइड बाय उतने लोग होंगे, लेकिन एवरेज में जितने लोग हैं उतने से ही आपका, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, जितने आगे पीछे आप सालों में जा रहे हैं उतने ही साल आगे पीछे आपका एवरेज भी जाएगा। कहने का मतलब ये कि प्रेजेंट में husband plus wife plus daughter का जो एवरेज एज है डिवाइडेड बाय 3, एवरेज क्या होता है सम डिवाइडेड बाय 3, वो एवरेज अगर यहां पे 22 था तो यहां पर वो प्लस फाइव होके आपका एवरेज है वो 27 का बनेगा। और क्योंकि ये एवरेज है तो एवरेज होता है सम डिवाइडेड बाय नंबर, मतलब h plus W plus D divided by 3। इस 3 को उठा के दूसरे तरफ ले चलते हैं तो कहीं ना कहीं इनका जो योगफल है वो मल्टीप्लाइड बाय 3 यानी कि 81 ईयर्स का हो जाएगा, ठीक है। दूसरा देखते हैं वाइफ और डॉटर। वाइफ और डॉटर का एवरेज की अगर हम बात करें तो एवरेज होता है जितने लोग उसका सम डिवाइडेड बाय जितने लोग यानी कि 2। यहां पर जो एवरेज बनेगा ये तो 8 साल पहले का एवरेज है, तो 8 साल बाद के एवरेज में प्लस एट हो जाएगा, मतलब यहां 24 बनेगा, 24, क्योंकि एवरेज अगर यहां 16 है तो इसका भी 8 साल बढ़ेगा, इसका भी 8 साल, यानी पूरा एवरेज जो है 8 साल से बढ़ेगा, तो 24 साल यहां पे आ गया। अगर मैं इस 2 को दूसरे तरफ ले जाऊं तो कहीं ना कहीं ये 2 से मल्टीप्लाई करके ये बनाएगा 48। यदि मैं इसे माइनस करता हूं तो W plus D, W plus D cut जाएगा, यहाँ पे H आ रहा है, H का वैल्यू हो गया 81 माइनस एट, तो 7 यहाँ पे 11, 11 माइनस 8 करोगे तो 3 आएगा, 7 में से 4 गया तो बचा 3, मतलब हस्बैंड का जो एज है वो 33 ईयर्स है। डी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर है? आशा करता हूं ये भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है।
तो हमें जो चीजें मैंने आपको शुरुआती तौर पे बताया उसका यूज करना है किसी भी सवाल में। जैसे पिछले सवाल में हमने देखा एवरेज जो है वो उतने ही साल से बढ़ता घटता है जितने साल से आपका ईयर्स में हम आगे पीछे जा रहे हैं, ठीक है। तो जितने लोग हैं उसका कोई वहां पे फर्क नहीं पड़ता। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, the sum of the ages of father and son is 50 years. 6 years ago the product of their age was 4 times father's age at that time. What is the present age of father? पिता और बेटे की उम्र जो है उनका योगफल जो है वो 50 साल है। फिर 6 साल पहले जब जाएंगे तो उनके योग आयु का योगफल उस समय पिता के उम्र का 4 गुना है, तब पिता का वर्तमान एज क्या है बताना। तो प्रेजेंट में पिता के एज यदि एफ है, फादर का एज एफ है, सन का एज एस है, तो इन दोनों का जो योगफल है वो कितना है, तो 50 साल है। यहां से जब मैं जाता हूं 6 साल पहले, माइनस सिक्स ईयर्स पे जब मैं जाता हूं, तो फादर का एज अगर एफ था तो यहां एफ माइनस ऑफ 6 होगा, सन का एज अगर एस था तो यहां पर एस माइनस ऑफ 6 होगा, दोनों का जो एज है वो इतना कम हो जाएगा। यहां पे इनका जो प्रोडक्ट है वो क्या है, 4 टाइम्स है फादर्स के एज का, तो प्रोडक्ट हो गया मतलब इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, 4 गुना है कितना, किसका, फादर के एज का, एफ माइनस सिक्स का, ठीक है। उस समय जो पिता की आयु थी उसके 4 गुने हैं इन दोनों का प्रोडक्ट। अब यहां से मैं एफ माइनस सिक्स और एफ माइनस सिक्स काट सकता हूं, मतलब एस माइनस सिक्स बराबर अगर 4 है तो यहां से सन का एज जो है वो बन जाएगा 10 साल, 10 वर्ष का इसका एज हो गया। तो निकालना क्या है, find the present age of father. तो अगर सन यानी कि इस वेरिएबल का वैल्यू 10 है, इस वेरिएबल का वैल्यू 10 है, तो फादर का वैल्यू कितना हो जाएगा, आपका जवाब होगा सर ये तो 40 हो जाना चाहिए फिर, 40 इयर्स का, क्योंकि वर्तमान में दोनों का आयु जो है वो 10 वर्ष का, 50 वर्ष का है, तो अगर सन 10 साल का होगा तो पिताजी का जो एज है वो 40 साल का होना चाहिए। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, the age of Arjun 5 years ago is equal to Kamal's present age. The sum of Arjun's age 9 years hence from today and Kamal's age 13 years ago is 71. Then what was the age of Pratyush 10 years ago from now if Pratyush is 7 years younger than Kamal? तो तीन तीन लोगों के बारे में बात किया गया है। 5 वर्ष पहले जो अर्जुन का उम्र था वो कमल के वर्तमान उम्र के बराबर है, मतलब 5 वर्ष पहले जो अर्जुन का एज था ए माइनस फाइव वो कमल के प्रेजेंट एज के बराबर है। ठीक, पहला स्टेटमेंट। आज से 9 साल के बाद जो अर्जुन का उम्र होगा और 13 साल पहले जो कमल का उम्र था, तो आज से 9 साल बाद जो कमल, जो अर्जुन का एज होगा, 9 इयर्स बाद जो अर्जुन का एज होगा प्लस कमल का एज जो था वो 13 वर्ष पहले जो था, इन दोनों का जो योगफल है ये 71 का दिया हुआ है। ठीक, तो ये हमने यहां पर सेकंड स्टेटमेंट लिख दिया। तो प्रत्युष का उम्र 10 साल पहले क्या थी, यदि प्रत्युष जो है वो कमल से 7 वर्ष छोटा है, तो सबसे पहली बात प्रत्युष जो है वो कमल से 7 साल पहले, 7 साल छोटा है। हमें निकालना है प्रत्युष का एज जो 10 साल पहले का था।
हमें निकालना है प्रत्युष का एज 10 साल पहले क्या था, ये हमसे पूछा जा रहा है। तो पहले तो प्रत्युष का एज निकालोगे, उसमें 10 साल और कम करोगे तो हमारा आंसर आएगा, ठीक। तो इन दोनों स्टेटमेंट्स को देखकर क्या समझ में आ रहा है? सबसे पहली बात, कमल के जगह हम ए माइनस फाइव लिख सकते हैं। तो ये जो के दिख रहा है, इस के के जगह मैं अगर ए माइनस फाइव लिखता हूं तो यहां पर ए प्लस नाइन था, प्लस ये बन जाएगा a minus five minus of तेरह, मतलब अट्ठारह हो जाएगा। तो मैंने इस के के जगह पे ए माइनस फाइव लिखा जो कि सेवेंटी वन के बराबर है। तो इस ए को इस ए से जोड़ेंगे तो दो ए बन जाएगा, माइनस का अट्ठारह और प्लस का नौ, तो यहाँ माइनस का नौ आएगा जो कि सेवेंटी वन के बराबर है। तो ये नौ दूसरे तरफ जाएगा तो टू ए बराबर अस्सी हो गया, और जैसे ही अस्सी हुआ मतलब अर्जुन का जो एज है वो है चालीस साल का, अर्जुन जो है वो चालीस साल का है। अब आप खुद ही बताइए कि अगर अर्जुन चालीस साल का है, अर्जुन यदि चालीस साल का हुआ तो कमल जो है उससे पांच साल, यानी कि अर्जुन माइनस पांच है, मतलब कमल का जो एज है वो जाएगा पैंतीस का, थर्टी फाइव का। और क्योंकि यहाँ प्रत्युष जो है वो कमल से सात साल छोटा है, तो प्रत्युष का एज इसमें सात और कम करना पड़ेगा, इसमें सात कम करोगे तो अट्ठाईस साल हो जाएगा। और क्योंकि प्रत्युष आज के डेट में अट्ठाईस साल का है, तो इस अट्ठाईस में मैं दस माइनस करूंगा तो दस माइनस करने पर अट्ठारह वर्ष जो है सही उत्तर होगा, मतलब दस साल पहले प्रत्युष का जो एज है वो अट्ठारह साल है। क्लियर है इस तरीके के सवाल में कैसे हमें हैंडल करना है? कोई भी जब किसी एज से हम आगे जाते हैं तो वो प्लस होता है, तो प्लस का तेरह यहाँ पे हो रहा था, माइनस का तेरह हो रहा था क्योंकि तेरह साल पहले, और नौ साल बाद जा रहे हो तो उसमें वो एज ऐड होता है। बस इतना ही कॉन्सेप्ट हमें याद रखना है। Respective ratio between the present ages of son, father and mother is three is to twelve is to eleven. The average age of son and mother is twenty one years, then what will be father's age after fourteen years? तो यहां पर तीन लोग हैं, पुत्र, पिता और माता। इनकी वर्तमान आयु के बीच का जो संबंधित अनुपात है वो तीन अनुपात बारह अनुपात ग्यारह है। तो सन, सन अनुपात फादर अनुपात मदर, ठीक है, इसका जो एज का ratio है इनका वो है three is to five, twelve is to eleven, तीन बारह और ग्यारह के अनुपात में। दूसरी बात क्या कही कि बेटे और माँ का जो औसत आयु है वो है इक्कीस साल। तो बेटे और माँ की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, पुत्र और माता के, तो यहां पर तीन है, यहां पर ग्यारह है, तीन प्लस ग्यारह यानी चौदह डिवाइडेड बाय दो, यही है एवरेज हमारे हिसाब से, मतलब सात यूनिट। सात यूनिट का वैल्यू इक्कीस साल दिया हुआ है, मतलब एक यूनिट का जो वैल्यू है वो हो जाएगा तीन साल। अब सवाल पूछ रहा है पांच साल बाद पिता की उम्र क्या है, after five years what will be the age of father. तो सबसे पहले बात, ये जो ratio दिया था वो वर्तमान था, इस दिया हुआ है, है कह रहा है मतलब वर्तमान है, ये वर्तमान भी लिखा हुआ था।
और यहां प्रेजेंट भी दिया हुआ है, तो प्रेजेंट में हमारे हिसाब से 12 यूनिट है पिता का एज, तो इसमें एक में यदि मैं 3 मल्टीप्लाई कर लेता हूं तो ये कहीं ना कहीं 36 साल के उम्र के होंगे पिताजी जो है इनके। अगर 36 इयर्स पिताजी का उम्र है, आपको निकालना है what will be the father's age after 5 years hence, तो फादर का एज 5 साल के बाद निकालना है, तो प्लस का 5 करोगे, प्लस का 5 करने पर 41 इयर्स जो है फादर का एज आ जाएगा, ठीक। तो बी जो है इस सवाल का सही उत्तर। क्लियर है? चलिए अगला सवाल दिया हुआ है, Satya is as much younger to Raghav as he is older to Prakhar, if the sum of the age of Prakhar and Raghav is 60 then what is the age of Satya in years. आप इस सवाल का उत्तर 30 दे सकते हैं। हिंदी में भी एक बार सवाल को समझ लेते हैं, फिर मैं आपको इसका आंसर बताऊंगा कि ये 30 क्यों है, ठीक है। तो यहां दिया हुआ है सत्या जो है राघव से उतना ही छोटा है जितना कि वह प्रखर से बड़ा है। यदि प्रखर और राघव की आयु का योगफल जो है वो 60 वर्ष है, तो आपको बताना है सत्या की आयु कितनी है। तो सबसे पहली बात, सत्या राघव से उतना ही छोटा है, मतलब राघव माइनस सत्या उतना ही छोटा है जितना सत्या जो है वो प्रखर से बड़ा है, तो ऐसा ही कुछ बनेगा। सत्या प्रखर से कितना बड़ा है, एस माइनस पी। अगर सत्या की उम्र एस है, प्रखर की उम्र पी है, तो एस माइनस पी इतना ही साल बड़ा होगा। और साथ ही साथ अगर सत्या राघव से उतना ही छोटा है, तो राघव का उम्र अगर आर है, सत्या का उम्र एस है, तो इन दोनों का जो एज का डिफरेंस है, राघव उससे आर माइनस एस एज बड़ा होगा। दोनों एस को अगर मैं एक तरफ ले जाऊं तो ये पी इधर आएगा तो आर प्लस पी बनेगा। अब सवाल में हमें दिया है कि राघव और प्रखर का जो एज है उसका सम यानी उसका योगफल आपको दिया हुआ है 60, मतलब ये 60 के बराबर। तो अगर दो एस बराबर 60 है तो एस बराबर कितना हो जाएगा, ये तो 30 साल का हो जाएगा। तो वही मैंने कहा कि अगर 60 दिख रहा है तो 60 का आधा कर दो, 30 इस सवाल का उत्तर हो। तो इस तरीके के पैटर्न में जब कोई एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से उतना ही बड़ा होता है जितना वो तीसरे व्यक्ति से छोटा होता है, ठीक, तो ऐसे केस में दूसरे और तीसरे व्यक्ति का जब सम दिया हुआ है तो पहला जो व्यक्ति है उसका जो योग, उसका एज होता है इस सम का आधा होता है। इसको आप शॉर्ट ट्रिक के तौर पे याद रखिए। चलिए, फादर जो है वो बोल रहे हैं कि I was as old as you at present at the time of your birth, what if the age of father is 62 years now, यानी आज के डेट में पिताजी का उम्र अगर 62 इयर्स है, then what will be the son's age 5 years back. तो देखिए इस तरीके का स्टेटमेंट यदि कोई व्यक्ति कह रहा है, ठीक है, मैं तुम्हारे जन्म के वक्त उतने ही वर्ष का था जितने वर्ष के तुम अब हो, और पिता की अगर वर्तमान आयु अगर 62 है तो पुत्र की जो आयु है वो वर्तमान में 31 होगी, और माइनस का 5 करना है तो 26 जो है इस सवाल का उत्तर होगा, 26। अब ये भी समझ लेते हैं ऐसा हुआ तो क्यों हुआ, ठीक है। पिताजी की उम्र मान लेते हैं कि एफ ईयर्स है, आज के डेट में फादर का एज एफ है, सन का एज मान लेते हैं सन का एज एस है। तो जब इस सन का जन्म हुआ होगा तो ये जन्म लेने का जो समय वो होगा S years ago, S years ago, यानी आज से एस वर्ष पूर्व। आज से हम कहां जाएंगे तो एस वर्ष पूर्व जाएंगे पहले। जब हम एस वर्ष पहले जाएंगे तो यहां पर सन का जो एज है वो जीरो हो जाएगा और जो फादर का एज है वो हो जाएगा एफ माइनस एस, क्योंकि हम यहां एस वर्ष पूर्व जा रहे हैं तो माइनस का एस होगा। अब पिताजी ने स्टेटमेंट ये कहा है कि I was as old as you at present at the time of your birth, मैं तुम्हारे जन्म के समय उतने ही वर्ष का था जितना तुम आज हो, ठीक है। तो आज सन का एज इतना है और जन्म के बाद सन फादर का एज इतना था, तो ये दोनों एस के बराबर होगा। यानी कहीं ना कहीं जो रिलेशन बन रहा है वो ये बन रहा है कि फादर की जो उम्र है वो सन का दुगना है। इसलिए मैंने कहा कि अगर फादर की उम्र बासठ है जो कि दुगने सन के एज के बराबर है, तो सन का एज तो इकतीस होना चाहिए, इकतीस वर्ष। हमें ये बोल रहा था पुत्र की आयु पांच वर्ष पूर्व ज्ञात करिए, तो पुत्र की आयु यदि पांच वर्ष पूर्व हम ज्ञात करेंगे तो कहीं ना कहीं ये छब्बीस इयर्स का होगा। क्लियर? चलिए अब यहां से देखते हैं अगला सवाल जो कि दिया हुआ है। A person was asked to state his age in years. His reply was take my age two years hence, multiply by seven and subtract seven times my age two years ago and you will know how old I am. What was the age of the person? तो देखिए यहां फिर से बोल रहा है, एक व्यक्ति कहता है जब उससे पूछा जाता है उसके उम्र बताने के लिए, तो वो कह रहा है कि मेरी दो वर्ष के बाद की जो उम्र है उसको सात से गुणा कर लीजिए, ठीक है, और फिर दो वर्ष पहले की जो आयु है उसे भी सात से गुणा करके घटाइए, तो उसको पता चल जाएगा कि मेरी उम्र, उम्र कितने उम्र का हूं ये पता चल जाएगा। तो इस सवाल का उत्तर क्या है, व्यक्ति की उम्र क्या है, तो वो हो जाएगी अट्ठाईस साल। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि देखिए अब यहां अगर व्यक्ति एक्स उम्र का है, आप क्या करेंगे, एक्स से दो साल आगे जाएंगे और यहां पर एक्स प्लस टू आएगा। तो व्यक्ति ने कहा आप इसको सात गुना करिए, सात गुना का मतलब सेवन एक्स प्लस चौदह। आप यहां से पीछे जाइए दो साल पहले, दो साल पहले जाएंगे तो व्यक्ति की उम्र हो जाएगी एक्स माइनस टू, और व्यक्ति कह रहा है इसको भी आप सात से गुना करिए तो सेवन एक्स माइनस चौदह आएगा। अब बोल रहा है कि इसमें और इसमें जो अंतर है वही मेरा उम्र है। तो जैसे ही आप इन दोनों का अंतर निकालने जाओगे, सात एक्स से सात एक्स कट जाएगा, चौदह माइनस ऑफ माइनस चौदह यानी चौदह प्लस चौदह आएगा, मतलब अट्ठाईस जो है इसका डिफरेंस आएगा, तो एट एज जो है ट्वेंटी एट ईयर्स है, ठीक। या फिर आप ऐसे भी समझ सकते हैं बिना पेन चलाए कि आपको बोला क्या जा रहा है। आपको बोला जा रहा है कि मेरी दो साल के बाद की आयु ले लीजिए, उसको सात से मल्टीप्लाई करिए, दो साल पहले की आयु ले लीजिए, उसको भी सात से मल्टीप्लाई करिए और दोनों का डिफरेंस लीजिए। क्यों ना हम ऐसा करें कि दोनों से जब सात को मल्टीप्लाई करना है तो पहले हम डिफरेंस लेते हैं, सात को कॉमन निकाल लेते हैं। तो दो साल बाद की आयु और दो साल पहले की आयु में जो अंतर होगा, ये अंतर हमेशा चार साल का होगा, क्योंकि दो साल पहले से दो साल आगे जाओगे तो चार साल बढ़ते। और इस चार साल का डिफरेंस में आपको क्या करना है, सात मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि बाद वाले में भी सात मल्टीप्लाई है, पहले वाले में भी सात मल्टीप्लाई है। तो चार मल्टीप्लाइड बाय सात करोगे तो ट्वेंटी एट जो है सवाल सही होगा। बिना पेन चलाए आप इस सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अगला सवाल है, if twice the age of son be added to father's age the sum is 45, if twice the father's age be added to son's age the age the sum is 75, find the father's age after 5 years. तो ये भी आसान सही सवाल है, लीनियर इक्वेशन का सवाल है ये, दो वेरिएबल वाला। इसमें अगर दिया हुआ है यदि बेटे की दुगनी उम्र को पिता के उम्र से जब जोड़ा जाता है तो योग जो आता है वो 45 का होता है। यदि बेटे की उम्र में पिता की दुगनी उम्र को जोड़ी जाती है तो योग जो है वो 75 का आता है। 5 वर्ष के बाद पिता की उम्र क्या है निकालनी है। तो देखिए यहां दिया हुआ है twice the son's age plus father's का एज जोड़ देते हैं तो आता है 45, और फादर के एज में जब ट्वाइस, अच्छा ठीक है, सन के एज में जब फादर का दुगना एज जोड़ा जाता है, सन के एज में जब फादर का दुगना एज जोड़ा जाता है तब हमारा जो वैल्यू है वो कितने का आता है, 75 का आता है। ठीक है, तो निकालना क्या है हमें, निकालना है फादर का एज आफ्टर 5 इयर्स। तो देखिए जब भी इस तरीके का स्टेटमेंट आता है ना जहां पर दो वेरिएबल है, एक के सामने दो, दूसरे के सामने एक, अगले स्टेटमेंट में एक दूसरे वाले के पास चला गया, दो दूसरे वाले के पास चला गया, तो इसको सॉल्व करने का बेस्ट तरीका है कि आप दोनों को जोड़िए। पहले दोनों को जोड़ोगे तो 3 कॉमन आएगा क्योंकि 3 एस हो गया, 3 एफ हो गया, तो सन प्लस फादर जो है यहाँ पर 120 आ रहा है, मतलब सन की उम्र प्लस फादर की उम्र जो है वो है 40 साल। सेकेंड टाइम क्या कर सकते हैं, इसको इससे घटा देंगे, तो फादर में से दो फादर में से फादर घटेगा तो एफ बचेगा, दो एस में से एस, एस में से दो एस घटेगा तो माइनस का एस बचेगा। तो दूसरी बात क्या मिल गई कि फादर माइनस सन जो है वो कितने का है, इन दोनों को घटाने पर 30 वर्ष का है। ठीक, तो इसका आंसर हो जाएगा, अगर दोनों का जो डिफरेंस है वो 30 साल का उम्र का डिफरेंस है और दोनों का जो योगफल है वो कहीं ना कहीं यहां पर इतने वर्ष का है, तो यानी कि यहां पर फादर और सन का जो एज है, सन का एज होना चाहिए 5 साल और फादर का एज जो होना चाहिए वो होना चाहिए 35। कैसे मैंने इसको बिना सॉल्व किए लिख लिया, मैंने ये कई बार रिपीट किया, एक बार फिर से मैं रिपीट करूंगा कि जो डिफरेंस होता है इस डिफरेंस को मैं बड़े वैल्यू को दे दूंगा, यानी कि मैंने फादर को दे दिया तो 30 मैंने पहले दे दिया, क्योंकि डिफरेंस इतने का था तो पहले डिफरेंस बड़े वैल्यू को दे दो, बाकी बचा कितना, 40 था टोटल वैल्यू, 40 में से यदि मैंने 30 दिया तो बचा कितना, 10 बचा। इस 10 को बराबर बराबर बांट देंगे, यानी यहाँ पे भी 5 और दूसरे वाले में भी 5, तो पहले वाले में तो पहले ही 30 दिया था तो 5 और जोड़ोगे तो 35, यहाँ पे भी 5 आ रहे हैं। ठीक है, इस तरीके से आपको याद रखना है। चलिए अब यहां से हमें यह बताना था कि फादर की उम्र जो है, फादर की उम्र कितनी हो गई, 35 थी, तो 5 वर्ष के बाद पिता की उम्र क्या होगी, तो प्लस का 5 कर लीजिए तो 40 साल के हो जाएंगे पिताजी। ठीक, तो यहां दिया हुआ है then find father's age after 5 years, तो अगर वर्तमान में 35 वर्ष है तो 5 साल बाद 40 वर्ष के। ठीक है, चलिए यहां से दिया हुआ है ए बी सी डी का जो एवरेज था, sum of ages of 5 person A B C D was 94 years 5 years ago.
Today when A is replaced by E the sum of their ages is 92. What is the difference between the age of A and E? बहुत आसान सवाल है, पहले समझ लेते हैं हिंदी में एक बार क्या दिया हुआ है। पांच वर्ष पहले ए बी सी डी के आयु का जो योगफल था वो था चौरानवे वर्ष। आज ए को ई से बदल दिया जाता है तो उनके आयु का योगफल जो है वो बानवे होता है वर्तमान में। तो हमें निकालना है कि ए और ई की आयु का अंतर कितना है, ये हमें निकालना है। तो देखिए सबसे पहली बात यहां पर उम्र जो है वो दो अलग-अलग टाइम फ्रेम में दिया है। ए बी सी डी की जब बात कर रहे हैं तो पांच वर्ष पहले की है और वर्तमान में बोला गया कि ए को ई से रिप्लेस किया गया, तो वर्तमान में जो आयु दिया हुआ है बानवे का, वो बी सी डी के साथ ई का योगफल दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम यहां पर आते हैं पांच वर्ष पहले, माइनस फाइव ईयर्स पे जाते हैं। पांच वर्ष पहले पे जाएंगे तो हमारे पास चार व्यक्ति है, A plus B plus C plus D, इन चारों को जोड़ेंगे तो यहां पर जो एज आ रहा है वो आ रहा है 94 ईयर्स का। और अगर मैं आता हूं प्रेजेंट में, प्रेजेंट की यदि मैं बात करता हूं तो यहां ए को हटा दिया जाता है, ए की जगह पे ई को लाया जाता है, तो ये बन जाएगा B plus C plus D plus E. इनका जो एज है ये 92 ईयर्स का है। क्लियर? तो आप मुझे बताइए कि अगर मैं यहां पर इन चारों का प्रेजेंट एज निकालने की कोशिश करूं कि अगर A plus B plus C plus D हमारे पास होते यहां पर, तब उनका एज कितना आना था। तो जैसे कि मैंने शुरुआती तौर पे आपको बताया कि जब हम एवरेज को प्लस माइनस करते हैं तो उतने ही वर्ष आगे बढ़ेगा। जैसे ये एवरेज की बात करते हैं तो पांच वर्ष आगे बढ़ता है, लेकिन क्योंकि हम सम की बात कर रहे हैं तो ए बी सी डी यहां पर चौरानवे इनका योगफल है। तो जब पांच वर्ष आगे आओगे यानी वर्तमान में आओगे पांच वर्ष पूर्व से, तो ए का भी पांच साल बढ़ेगा, बी का भी पांच साल, सी का भी पांच साल और डी का भी पांच साल, यानी पूरे के पूरे 94 में जो वैल्यूज बढ़ने हैं वो 94 में कितना बढ़ेगा, तो प्लस चार इंटू पांच यानी कि प्लस ऑफ 20 साल से आपको ये बढ़ाना होगा। 20 साल से बढ़ाओगे तो 114 आएगा। अब हमसे ये पूछा था ए और डी का डिफरेंस, तो मैं क्या कर सकता हूं, यहां पर मैं दोनों का डिफरेंस ले सकता हूं, इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस लोगे तो बी सी डी यहां भी, बी सी डी यहां भी, तो ए माइनस ई लोगे तो यहां पर आएगा 114 माइनस का बानवे जो कि हो जाएगा 22 ईयर्स। तो 22 वर्ष जो है ये सही उत्तर है इस सवाल का। क्लियर? चलिए आई होप ये सवाल भी आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां दिया हुआ है एवरेज एज ऑफ 3 पर्सन्स दिया हुआ है, 3 बॉयज 25 इयर्स है and their ages are in proportion three is to five is to seven, what is the age of youngest boy. तीन लड़कों का जो औसत आयु है ये 25 वर्ष का है, उनकी आयु जो है वो तीन अनुपात पांच अनुपात सात में है, तो सबसे कम उम्र के लड़के की उम्र क्या है। तो देखिए तीन अनुपात पांच अनुपात सात में अगर तीन लोगों का आयु है तो इसका एवरेज निकालोगे तीन प्लस सात प्लस पांच यानी पंद्रह डिवाइडेड बाय तीन, तो औसत जो है वो होता है पांच। हालांकि यहाँ पर क्योंकि कंसेक्यूटिव ऑड नंबर था तो औसत जो है वो मिडिल नंबर के बराबर होगा, डायरेक्टली पांच भी आप लिख सकते थे।
और ये पांच जो है इसके बराबर 25 दिया हुआ है, 25 ईयर्स। तो हमारे हिसाब से यानी जो हमने जो ratio लिया है उसमें एक यूनिट बराबर पांच वर्ष है, फाइव ईयर्स है। सवाल ये पूछ रहा था कि यंगेस्ट बॉय जो है, जो सबसे छोटा है, उसकी उम्र क्या है, तो तीन यूनिट है उसकी उम्र, तो तीन इंटू पांच करना होगा, तीन इंटू पांच करोगे तो पंद्रह साल जो है, fifteen years is the age of this person. Clear? तो पंद्रह जो है सवाल का सही उत्तर होगा, C is the correct answer for this question. चलिए आगे बढ़ते हैं। Four years ago the age of a person was six years more than five times the age of the son. Six years hence the age of the person will be two years less than thrice the age of his son. Then after how many years from now the sum of the ages will be ninety years. देखिए चार वर्ष पूर्व व्यक्ति की जो आयु थी वो बेटे के आयु के पांच गुना से आयु से छह वर्ष ज्यादा थी, और साथ ही साथ छह वर्ष बाद उस व्यक्ति की जो आयु होगी वो बेटे के तीन गुना आयु से दो वर्ष कम होगी। कितने वर्षों के बाद दोनों के आयु का योगफल जो है नब्बे साल होगा। तो देखिए यहां पर एक केस जो है, पहला जो कंडीशन दिया हुआ है वो चार साल पहले का दिया हुआ है, और एक कंडीशन जो दिया हुआ है वो छह वर्ष बाद का दिया हुआ है। तो सबसे पहली बात आपको समझना होगा, प्रेजेंट में, प्रेजेंट में अगर इस पर्सन का एज मैं मान लेता हूं पी और उसके बेटे का एज मैं मान लेता हूं एस, ठीक। तो फोर इयर्स एगो यानी चार वर्ष पूर्व की बात करें तो पर्सन का एज होगा पी माइनस चार और सन का एज हो जाएगा एस माइनस चार। सिक्स इयर्स हेंस की बात करें यानी छह वर्ष बाद, सिक्स इयर्स हेंस जो पर्सन का एज होगा वो हो जाएगा पी प्लस सिक्स और सन का जो एज हो जाएगा वो हो जाएगा एस प्लस सिक्स, ठीक है। तो देखिए पहले बोला गया कि चार वर्ष पहले क्या हो रहा है इसको समझ लेते हैं। चार वर्ष पहले की यदि मैं बात करूं, चार वर्ष पहले की यदि मैं बात करूं तो यहां दिया हुआ है the age of person was six years more than five times the age of son. तो पर्सन की जो उम्र है, पर्सन की उम्र क्या है, पी माइनस फोर है। ये क्या था, सिक्स ईयर्स ज्यादा था five times age of the son, तो five into S minus four, ये सन का पांच गुना हो गया, इससे छह वर्ष ज्यादा था, मतलब पहला स्टेटमेंट ये हो रहा है, मतलब p माइनस फोर जो है वो हो गया five S minus twenty plus का छह, इस माइनस चार को दूसरे तरफ ले जाओगे तो प्लस का दस बन जाएगा, यानी पर्सन का जो एज है वो है फाइव एस, ठीक है, फाइव एस माइनस ऑफ दस, ये पहला इक्वेशन बन गया। क्लियर। सेकेंड इक्वेशन में यहां पर आते हैं दूसरे वाले में, तो छह वर्ष के बाद उस व्यक्ति की जो आयु है बेटे के तीन गुना आयु से, ठीक है, टू इयर्स कम है, दो साल कम है, तो यहां से पर्सन की जो आयु है वो क्या है, पी प्लस सिक्स है, बेटे की तीन गुना आयु मतलब three into S plus six होगा, इससे कितना कम है तो दो वर्ष कम है, ठीक है, इससे दो वर्ष कम है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं तो बन जाएगा पी प्लस सिक्स जो है ये हो जाएगा थ्री एस माइनस प्लस अट्ठारह माइनस का दो। तो अगर इस छह को उठा के दूसरी तरफ ले जाऊं तो ये माइनस का दस बनेगा, यानी पर्सन का जो एज हो जाएगा ये हो जाएगा थ्री एस प्लस दस।
तो दो इक्वेशन है, दो वेरिएबल है, तो दोनों से जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारा जो है पर्सन का एज पी निकल जाएगा, एस भी निकल जाएगा। तो देखिए सबसे पहली बात, अगर पर्सन की एज निकालने की बात करें तो या तो आप F S five S minus दस लिख सकते हो, यहां से लिख सकते हैं थ्री एस प्लस का टेन, मतलब टू एस बराबर जो है ये हो गया बीस के बराबर, तो सन का जो एज है ये हो जाएगा दस साल का। यदि सन दस साल का है, मतलब सन यदि दस का है तो पर्सन का एज कितना हो जाएगा, तीस प्लस दस यानी कि चालीस, फोर्टी। यहां से भी देख सकते हैं पचास माइनस दस यानी कि फोर्टी। तो प्रेजेंट में इन दोनों का जो सम है, पर्सन का एज प्लस सन का जो एज है, प्रेजेंट पे कितना है तो पचास साल है। सवाल ये नहीं था कि अब कुछ सालों के बाद उनका एज कितना होगा, सवाल ये दिया हुआ है कि अगर इनके सम को, एज को अगर नब्बे बनाना है, नाइन्टी बनाना है, तो हमें कितने ईयर के बाद ये होगा। तो वर्तमान में आप देख रहे हैं कितना है, पचास है। अगर इसे नब्बे बनाना है तो मैं यहां से कुछ चीजों को हटा देता हूं, इसको मैं हटा देता हूं। अगर मुझे इसे नब्बे बनाना है, अगर नाइन्टी बनाना है, मतलब हमें जो है इनके सम को चालीस साल बढ़ाना होगा, फोर्टी ईयर्स बढ़ाना। और जब भी हम सम की बात करते हैं, योगफल की बात करते हैं, बराबर बराबर बढ़ता है, मतलब इस पर्सन का भी बीस साल बढ़ना चाहिए, सन का भी बीस साल बढ़ना चाहिए, तभी जाके आप चालीस साल आगे बढ़ोगे दोनों के योगफल में। इसका मतलब बीस साल के बाद जो है उत्तर सही होगा कि अगर वर्तमान में इनका एज पचास साल है, अगर आपको नब्बे बनाना है यानी चालीस साल बढ़ाना है इनके आयु में, मतलब दोनों के एज में बीस बीस बढ़ेगा, तो दोनों के एज में जब बीस बीस बढ़ेगा तो कहीं ना कहीं नाइन्टी ईयर्स जो है ये बन जाएगा। ठीक है, क्लियर। अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर यहां दिया हुआ है, बोला है present age of the father is three years more than thrice the son's age. After three years the age of father will be ten years more than twice his son's age. Find the present age of father. तो वर्तमान में, प्रेजेंट में फादर की एज को एफ मान लेते हैं और सन की एज को एस मान लेते हैं। ठीक, हिंदी में भी एक बार पढ़ लेते हैं। दिया हुआ है वर्तमान में पिता की जो आयु है बेटे के तीन गुना आयु से तीन वर्ष ज्यादा है। तीन वर्ष के बाद पिता का जो आयु है वो दुगनी आयु, बेटे के दुगनी आयु से दस वर्ष ज्यादा होगा। तो दो सिनेरियो है, एक तो प्रेजेंट वाला सिनेरियो है वर्तमान में, और आफ्टर थ्री इयर्स की बात हो रही है। तो आफ्टर थ्री इयर्स के बारे में क्या होगा, आफ्टर थ्री इयर्स पिता की जो आयु है वो हो जाएगी एफ प्लस थ्री और जो बेटे की आयु है वो हो जाएगी एस प्लस थ्री। क्लियर। तो देखिए सबसे पहले जो प्रेजेंट सिनेरियो इसके बारे में बात करते हैं, पिता की जो आयु है वो बेटे के तीन गुना आयु से कितना ज्यादा है, तो तीन ज्यादा है। ठीक, तो यहां पर इस स्टेटमेंट को देखते साथ आपको निकालना था find the present age of father, तो कहीं ना कहीं उत्तर जो होगा वो थर्टी थ्री होगा।
क्योंकि देखिए ये जो वैल्यू है ये कहीं ना कहीं three into S plus one है, मतलब ये तो कहीं इंटीजर ही होगा। इंटीजर में तीन मल्टीप्लाई करना मतलब उत्तर वो सही होगा जो तीन का मल्टीपल है, तो थर्टी थ्री आंसर मार्क करके आप आगे चल चल सकते हैं। लेकिन जरूरी नहीं ये आपको हर बार उत्तर दे, तो मैं यहाँ पूरा भी सॉल्यूशन आपको बता देता हूँ कि कैसे हमें सॉल्व करना है। लेकिन आपको चौकन्ना भी रहना है, बाज की तरह आपकी आंखें होनी चाहिए कि आपने देखा तीन गुना है तो कहीं ना कहीं ये थ्री का मल्टीपल होगा, थर्टी थ्री आपका आंसर है, यही आंसर हो जाएगा। तो आपका जो है विद इन सेकेंड से सॉल्व हो गया क्वेश्चन। अब देखिए सवाल था कि आफ्टर टेन ईयर्स, यहां दूसरे वाले केस में जो है यानी कि तीन साल के बाद फादर की जो उम्र होती है वो कितनी हो जाती है, फादर की उम्र हो जाती है एफ प्लस थ्री, सन के उम्र के after three years will be ten years more than twice of son age. तो ट्वाइस ऑफ सन एज मतलब जो सन का यहां पर एस प्लस तीन है प्लस का दस। तो सेकेंड वाले केस में हमारा जो इक्वेशन बन रहा है वो ये है कि एफ प्लस थ्री जो है two S plus six plus ten यानी कि प्लस सिक्सटीन। तो अब आप खुद ही बताइए कि यहां से मैं क्या कर सकता हूं, इस फादर का जो एज है S three S plus three यहां पे डाल सकते हैं, इसकी जगह डाल सकते हैं, इसकी जगह डालोगे थ्री एस प्लस थ्री बनेगा ये थ्री एस प्लस थ्री, मतलब कहीं ना कहीं इस एस को यहां ले आओगे तो एस माइनस हो गया और ये बन जाएगा दस साल। मतलब बेटे की जो उम्र है वो दस साल है, तो फादर की उम्र हो जाएगी एस को यहां पे डाल दीजिए तो ये बन जाएगा तीस प्लस तीन यानी थर्टी थ्री ईयर्स। फादर की जो उम्र है वो हो जाएगी थर्टी थ्री ईयर्स की। ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा इस सवाल के लिए। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, Aman got married nine years ago, today his age is four by three times the age at the time of marriage, his daughter is one sixth of his age, find the sum of their ages after four years. तो देखिए अमन का जो मैरिज हुआ था वो नाइन इयर्स एगो हुआ था और ये प्रेजेंट है। तो कहा गया है कि इसका जो उम्र यहां पे था, यहां उसका जो उम्र है वो उसके चार बट चार बाय तीन गुना है। मतलब यहां अगर एक था तो यहां चार बाय तीन है। ratio में अगर इसको बैलेंस करना चाहते हैं तो ये तीन उठा के यहां लाना पड़ेगा, यानी जो ratio है वो थ्री टू फोर का है। आप जानते हैं कि इन दोनों जो एज है इसमें जो डिफरेंस है वो नौ ईयर्स का है और आपके ratio में वन है, मतलब एक यूनिट बराबर नौ साल है। तो वर्तमान में जो अमन की आयु होगी वो इसमें नौ मल्टीप्लाई करोगे तो थर्टी सिक्स ईयर्स का होगा। ये अमन की वर्तमान आयु है। फिर दिया हुआ है कि his daughter is one sixth of his age, तो यहां जो अमन की डॉटर है उस डॉटर का जो एज हो जाएगा थर्टी सिक्स का वन बाय सिक्स टाइम्स होगा, जो कि हो जाएगा सिक्स ईयर्स। ठीक है, हमें निकालना है कि चार साल के बाद उनका एज क्या होगा। तो सबसे पहली बात सम का एज आपको निकालना है। तो अमन का जो प्रेजेंट एज है वो थर्टी सिक्स है, अमन के डॉटर का जो प्रेजेंट एज है वो सिक्स ईयर्स है। तो आफ्टर फोर ईयर्स मतलब इसमें भी चार जोड़ोगे तो चालीस साल का हो जाएगा अमन, इसमें भी चार साल जोड़ोगे तो डॉटर दस साल की हो जाएगी। मतलब दोनों को जोड़ने पर कितना आ रहा है, दोनों को जोड़ने पर तीस वर्ष पचास वर्ष जो है इनका आयु हो जाएगा, फिफ्टी ईयर्स। ठीक, 50 is the correct answer. Clear? तो इस तरीके के सवाल को ऐसे ही हैंडल करना है। जब ratio दिया है तो पहले डिनोमिनेटर को ले लेना, फाइनल वैल्यू को उसका न्यूमरेटर हमें लेना होगा। चलिए यहां से एक दो सवाल हम लेंगे एवरेज का। जैसे दिया हुआ है यहां पर दिया हुआ है कि average age of husband and wife 30 years was 30 years when the child was born. The average age of the husband, wife and the newborn child is 24 years now. Find the present age of child. तो देखिए, जब बच्चे का जब जन्म हुआ था उस वक्त हस्बैंड और वाइफ का जो एवरेज एज है वो कितना है, वो है 30 साल। साथ में बोला गया है कि हस्बैंड वाइफ और बेटे का न्यूबॉर्न जो है उसका अभी का जो औसत आयु है वो है 24 साल। तो प्रेजेंट की बात हो रही है, ठीक है। तो बच्चे का जब जन्म हुआ था तब पति पत्नी की औसत आयु थी 30 साल, मतलब ये डिवाइडेड बाय 2 होगा, मतलब हस्बैंड प्लस वाइफ का जो एज है यहां पर जो था वो 40 इयर्स का था, जब बच्चे की उम्र यानी कि चाइल्ड का जो एज है वो यहां 0 इयर्स का था, जस्ट बॉर्न है अभी। प्रेजेंट की बात करें तो हस्बैंड प्लस वाइफ प्लस बच्चा तीनों का जो औसत आयु है, औसत आयु है, औसत का मतलब बटे तीन, सम डिवाइडेड बाय 3। अब यहां पर 24 है यानी 24 है। 24 का मतलब क्या हुआ, इस 3 को यदि मैं दूसरे तरफ ले जाऊं, 3 से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये कहीं ना कहीं बन जाएगा 72 इयर्स का। क्लियर? मतलब कि इसमें जो बढ़ोतरी हो रही है वो कितने की हो रही है, ये 30 है ना, सॉरी ये 60 है, सॉरी 60, ठीक। बढ़ोतरी जो हो रही है 60 से बढ़कर ये 12 साल बढ़ रहा है। अब देखिए ये क्या है, ये सम में इतनी बढ़ोतरी हो रही है। आप सब जानते हैं जब भी सम में कुछ चीज बढ़ता है तो तीनों के तीनों बराबर बढ़ते हैं। मतलब यहां पर हस्बैंड है, वाइफ है और चाइल्ड अभी बर्थ हुआ है जो कि 0 वर्ष का है। तो जब 12 साल बढ़ाई जा रही है तो हस्बैंड का एज भी 4 साल बढ़ेगा, वाइफ का एज भी 4 साल बढ़ेगा, चाइल्ड का एज भी 4 साल बढ़ेगा, तीनों के तीनों बराबर बराबर बढ़ेंगे। और जितना उम्र चाइल्ड का है उतने ही आगे तो आप जाएंगे, क्योंकि प्रेजेंट की बात हो रही है और ये वो केस है जहां चाइल्ड का उम्र 0 था। तो ऐसे भी आप लिख सकते हैं कि ये थ्री सी जो है इसके बराबर होगा, क्योंकि हस्बैंड का एज, वाइफ का एज और चाइल्ड का एज बराबर बराबर उतना ही बढ़ेगा जितना एक व्यक्ति का बढ़ा। तो चाइल्ड का कितना बचा बढ़ा, अगर सी यहां पर है तो सी से बढ़ा, सी ईयर से, तो तीनों के तीनों सी ईयर से बढ़ेंगे, मतलब चाइल्ड का जो एज है वो हो जाएगा 4 साल। ऐसे भी समझ सकते हो कि बराबर बराबर तीनों बढ़ेंगे 12 साल बनाने के लिए, तो 12 को बटे 3 कर लीजिए, उतने से आपका एज बढ़ेगा, यानी कि प्रेजेंट एज जो चाइल्ड का है वो हो जाएगा 4 साल का। ठीक है, एक और सवाल लेते हैं सिमिलर पैटर्न का, यहां पर आपके स्क्रीन पर है।
दिया हुआ है average age of husband wife who were married 4 years ago was 25 years, यानी 4 साल पहले, ठीक है, 4 साल पहले जब पति पत्नी की औसत आयु थी 4 वर्ष, ठीक है, जब उनका विवाह हुआ था, तो यहाँ पर हस्बैंड और वाइफ का जो एवरेज दिया हुआ है वो कितना है, 25 इयर्स का, यानी यहाँ पर हस्बैंड प्लस वाइफ का जो एज होगा वो हो जाएगा 50 साल का। इसके बाद दिया हुआ है at the time of the average age of the family consisting of husband wife and newborn child during the interval is 20 years today. तो आज की बात हो रही है यानी प्रेजेंट, वर्तमान में क्या दिया हुआ है कि पति पत्नी और पुत्र की औसत आयु 20 वर्ष है, तो husband plus wife plus son का जो एवरेज है तो ये डिवाइडेड बाय 3 होता है और ये 20 के बराबर है, तो 3 को यहाँ पे ले जाओगे मल्टीप्लाई करोगे तो कहीं ना कहीं 3 मल्टीप्लाई होगा, ये हो जाएगा 60, ठीक। अब यहाँ पर अगर हस्बैंड और वाइफ 50 के हैं तो यहाँ पर हस्बैंड और वाइफ कितने होंगे होंगे दोनों में 4 4 जोड़ना होगा यानी 8 जोड़ना होगा, तो हस्बैंड प्लस वाइफ जो है यहाँ पर कितना होगा 58 हो जाएंगे। क्लियर? आप समझ रहे हैं कि ये 4 वर्ष पहले का है, तो जब प्रेजेंट की बात हो रही है तो हस्बैंड की एज भी 4 साल बढ़ेगी और वाइफ की एज भी 4 साल बढ़ेगी, तो दोनों में 4 इंटू 2 यानी सम जो है वो 8 से बढ़ेगा तो 58 साल का। जब हस्बैंड और वाइफ यहाँ पर एट, 58 इयर्स के हैं, 58 इयर्स के, तो मैं ऐसा लिख सकता हूं कि 58 इन दोनों की जगह पे 58 प्लस जो सन का एज है यानी 2 साल बराबर 60 होगा, मतलब सन का एज क्या हुआ तो 2 साल का है इस वक्त बेटा। क्लियर? तो इस दरमियान में जो बेटा जन्म लिया था उसका उम्र यहां पर 2 वर्ष का है। क्लियर है? तो इसी सवाल के साथ मैं यहां पर इस वीडियो को यहां रोकता हूं, ठीक है। लगभग 22 के आसपास हमने सवाल यहां पे देखे हैं, मोर देन सफिशिएंट है एज के लिए। आने वाले संडे को कुछ और सवाल रहेंगे बेहतरीन जो कि आपके प्रैक्टिस के लिए रहेंगे इस क्वेश्चन से अलग। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते रहें। और जैसे कि मैंने आपको बताया, पीडीएफ चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Competition Community का वेबसाइट है, वहां जाके आपको फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर करना होगा। कई लोग पूछते हैं कि कहाँ है पीडीएफ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जाना है, फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर करना है, वहां मिल जाएगा। चलिए इसी के साथ मैं ये उम्मीद करता हूं कि एज से रिलेटेड जो भी सवाल आपके एग्जाम में आएगा वो डेफिनेटली आपसे सॉल्व होगा। प्रैक्टिस शीट को भी लगाइए, कुछ डाउट होगा आप प्रैक्टिस शीट के वहां पोर्टल में भी आप डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ एक नए वीडियो में। इसको यहाँ पे रोकते हैं।